असलाम वालेकम and welcome back students www.xpacademy.com जिसमें आप AutoCAD step by step सीख रहे हैं Students, आज का लेसन हमारा R की डिटेल के बारे में है पिसले लेसन में मैंने आपको R का simple use बताया था इस लेसन में में आपको R की डिटेल से अगा करूँगा हमेशा की तरह सबसे पहले हम अपने units का setups बनाएंगे un enter करें un में ने enter किया engineering fits range ok then d enter कर दें modified engineering fits range ok close करतें ucs icon को हमेशा lock करना न बूले origin design करतें इसे पिछले लेसन में हम इस्टुडेंस देखा था R के हम आर्क को one two three points दे दे थे आर्क लग जाती लेकिन आज हम इसकी details discuss करेंगे इसके लिए मैं एक line लेना चाहूंगा जो के मेरे पास है five fits की मैंने five fits की एक सीधी line लगा डाली students मेरे पास ये five fits की line है तो आर्क के अंदर चलते हैं आप first second third point देते तो आर्क आप के पास draw हो जाती है आप इसको ताएं बाएं मूव कर सकते हो ये चीज़े में आपको पिस lesson बता चुका हूं चलते हैं draw के अंदर बजीद options को देख आर्क सबसे पहली option आ जाती है three points यह वही option है जो बाहर पड़ी हुई है यहाँ मैं से ले लेता हूंगे आप से दो कि one two or three तो तीन points दिया आके पास ये आर्क एक draw होकर आ चुकी है इसी तरह से आप इसमें इसको delete किया अगेन मैं draw के इंदर चला गया next मैंने पास option आ रही है start center end अब नाम से जाहर है पहले आपको start point देना होगा center देना होगा end देना होगा अब command को active करें start point दे लाइन का center point दे और end दे अब देखें स्ट्रेंट मैंने इसको left to right शुरू किया है मैंने इसको start दिया center दिया और end point दिया तो ये नीचे के तरफ ड्रा हुई है इसी चीज़ को अगर आप गोर करें मैं अगर 12 से 5 फिट्स की एक लाइन ले लेता हूँ यहां पर मैंने का 5 फिट्स की मेरे पास एक और लाइन है अगेर मैं draw के अदर चला गया start center end उठा लिया अब मैंने इसको start किया right to left तो जैसी मैं right to left आया तो यह आप उपर की तरफ जा रही है मेरे पास यह नहीं कि अगर आप left to right आएंगे नीचे की तरफ आर्क जाएगी अगर आप right to left जाएंगे तो यह उपर की तरफ निकलेगी shapes एक वर में liner ड्रॉ कर लूँगा students five fits की let space e space में प्रेस कर दिया again आप draw के अंदर जाएं next option आ रही है start center और angle students मैं आपको angles के बारे में पहले से अगा कर चुका हूँ द्वारा से देखते हैं start पर click करो और center पर दो अब यह आप से students angle मांग रहा है आके पास angle है 0 से लेकर 360 तक अगर इसको मैं दे देता हूँ 355 मैंने इसको enter किया तो देखें यह 0 से start हुआ चलते चलते so on 355 पर आकर रुख चुका है यह जो बीच में gap आ गया यह 5 का angle आ चुका है मैं अगर इसका angle confirm करूँ इसको मैंने एक point दिया दूसरा point भी देता हूँ इसे कहीं भी और dim scale dim s-c-a-l-e मैंने इसको push भी दे दी value ती इंट्रिट्स का मैंने dim scale दिया अब दिखें students मेरे पास angle यह कितना दिखाई दे रहा है मैं इसको dim scale छोटा कर देता हूँ इसको two fits दिया update तो देखें students मेरे पास dim scale कितना आ रहा है sorry angle मेरे पास कितना आ रहा है 355 का इसी तरह से again मैं five fits की line चूज करूँगा अब अगर आपको कोई 90 का angle देना है तो आप कैसे दे पाऊगे या कुछ भी different angle आप लेना चाहरे हो मैंने इसको start दिया right hand side से mate पर आ गया इसको students में value देने जा रहा हूँ 45 का angle जैसे मैंने इसको enter किया अब आप देखें students ये 45 का angle तक आकर रुख चुका है आप इसको एक को तरीकी से भी confirm कर सकते हैं मैंने इसके middle पे एक line ले लेता हूँ shift at the rate कोई भी line की length रख ले और 45 का angle दे दे आपसे अब देख ये line आपस में आर को line आपस में touch कर रहे है means यह हमारा angle कौन सा है 45 का अब again checker से angle में जाके तो यहां के पास angle कितना है 45 आया है इस तरह से students अगर आपको नीचे की जानब angle चाहिए same इसी जगह पर तो फिर आप क्या करेंगे again draw के अंदर जाएं यह option उठाए start center angle आप start दे center then just up minus की value में चले जाएं जब आप minus 45 देंगे automatically वो उसके opposite निकलेगा next option को देखते हैं फिर five minutes की में एक line लगा आदी students draw के अंदर चलते हैं next जो मेरे पास option आ रही है start center और length आ रही है जब आप यह option apply करोगे आपके पास line की length confirm होना ज़रूरी है क्योंकि यह base करेगा line की length के अपर मेरे पास जो line की length हो कितनी है five fits है तो मैं आप इस option को apply करने जा रहा हूँ draw के अंदर जाए आर के अंदर जाए start center और length के अंदर चले जाए इसमें आपने start point दे देना है center point देना है अब यह आपसे length confirm कर रहा है अगर students इससे में देता हूँ five fits और one inch तो यह line कभी draw नहीं होगी मैं इसको enter किया message क्या रहा है invalid का ऐसा क्यों है ऐसा इसलिए है जिस base के उपर आप लगा रहे हो वो है five fits की तो जहरी से बात है five fits से उपर तो नहीं जा सकते हो इसकी equal और less than value दोगे तो इसको यह accept करेगा इक्वल से मराद five fits की line है five fits इसका equal आएगा less than five fits से कोई भी नीचे नीचे value यहनिके one fits से लेकर five fits तक कोई भी आप value देंगे तो इसको accept कर लेगा length otherwise आप कोई और value देंगे तो इसको accept कभी भी ही नहीं करेगा अब मैंसे four fits की value देने जा रहा हूं मैं draw में गया, arc में गया, start, center, length पर आ गया, मैंने इसको start दिया, center, और मैंसे तब four fits इसको four fits दिया, मेरे पास arc draw हो चुकिया, four fits तक, अब आप legend के दर आएंगे, space लगाएंगे, एक point और ये दुसरा point तो देखा students, आपके पास ये length केदर आ रही है, four fits बना रही है, यानि कि इस arc की जो length है basically, वो four fits है, अगर आप इस arc को सीधा करें, तो ये आपके पास four fits की निकल कर आएगी, इस तरह से जो पीछे हमने लगाया था, ये हमारा angle था, आप click करो इसके पर, तो ये आपको 45 का आ angle दिखाए देगा, वापिस एक में five fits की line लगा रहे तो नीचे की जानब, draw के अंदर चलते है, arc के अंदर आते है, next option जो मेरे पास आ रही हो आ रही है, start, end और angle, बात उपर वाली है, start, center और angle, यहां पर आपने start, end और angle पे click करना है, तो मैंने option active की, मैंने इसको start point दिया, म मैं इसको कोई भी angle इंटर कर सकता हो, मैंने इसको 85 के angle दे दिया, जैसे में इसको enter किया, तो students देखें, तो यह 85 के angle तक चलीगे, arc, आप angle उठाए, point दे, तो यह आपके पास 85 का angle आ चुका है, again, मैं एक और line लगा ले तो आपके पास five fits की, next option को हम देखेंगे, next option मेरे पा है, जिस तरफ आप click करोगे, अगर आपके पास horizontal arc है, horizontal line है, यानिकि X के पर line है, तो इसकी direction बनेगी up and down, अगर आपके पास vertical line है, इसकी direction बनेगी left or right, तो मैंने इसके पर click किया, कहते है, start point बताओ, end बताओ, अब आप click करो, या नीचे click करो, जिदर भी आप click करोगे, तो students, ये उस तरफ line apply हो जाएगी, arc apply हो जाएगी, तो मैं इसके click कर देता हूँ, क्यूंकि जब आप left to right चलते हो, तो shape हमेशा नीचे आती है, मैं इसके उपर click कर देता हूँ, तो देखें, जिदर आप click करोगे, उधर ये shape जाएगी, again, मैं five feet के line लगा रहा हूँ students, draw के अंदर आप चलो, arc के अंदर आ जाओ, next option आपके पास आ रही है, start, end और radius, students, ये मैंने आपको पिछले lesson में बताया था, circle वरे lesson में, radius क्या चीज़ होती, radius आपके पास total value की आदी value को radius कहा जाता है, first करें, अगर आपके पास 10 की कोई value है, तो उसका radius क्या होगा, five, तो चलते है, start पे click करना है, end पे click करना है, radius define करना है, students में इसको start दिया, और end दिया, अब students मेरे पास ये जो baseline है, ये five fits की, definitely five का आदा, आपके पास कितना बंद है, two fits और six inches, अगर students में इसको value दे दू, two fits और five inches, जैसे में इस enter करूँगा, ये कभी भी इस चीज़ को accept नहीं करेगा क्यों, आप radius से value कम दे रहे हो, length और radius में ये ही फर्क है, length में आप value जयदा नहीं दे सकते हो, line की base से, जबके radius में आप अपनी line के radius से value को कम नहीं रख सकते हो, again मैं ये option active करूँगा, मैं इसको start point दिया, मैं इसको end point दिया, अब मैं इसको radius students यहाँ बार define करने जा रहा हू 5 fits, हता कि आप इसको 2 fits और 6 inch दे, accept करेगा, अगर मैं इसको इससे कोई बड़ी value दे दूँ, तो इसको भी accept करेगा, आप start point दे, end point दे, आप से देते हो, 4 fits, तो इसको यह definitely accept करेगा, लेकिन अगर आप इसको छोटी value दोगे तो इसको यह accept नहीं करेगा, again मैंने 5 fits के core line लग आ लेता हूं students, मेरे पास again 5 fits के line आ रही है, आप draw किंदर जाए, और किंदर जाए, next, again यह option पर पीट हो रही है, just point changes हो चुके, देखे, start, center, end, अब यहाँ पे देखे, center, start, end, यह नहीं कि आपने पहले center को click करना है, then start को click करना है, then end को click करना है, तो शुरू करते हैं, पहल यह नजर आ रहा होगा आपको, end, और, sorry, end, center, start, end में इसको define किया, तो मेरे पास यह option draw करा चुकी है, again, मैंने फिर 5 fits की click line लगाई, draw कि अंदर चलते हैं, next option मेरे पास आ रही है, center, start, और angle, तो मैंने दे दिया center, start, इसे मैं angle दूँगा, यहाँ पे, 45 degree, तो यह 45 पे जाकर चाहेगा, next only option आप students खुद प्राई करें, यह है center, start, length, base to base, इसकी बिलकल same to same base है, इसकी, just इसमें point start है, इसमें पहला point center है, अच्छा continue क्या होता है, जो continue basically काम करता आपके last point पे, जो आपने last arc लगाई हुई है, उसको अगर आप मज़ीद पढ़ाना चाहरे हो आगे, तो आप draw के अंदर जाओ, arc के अंदर जाओ, just continue के उपर click किया, देखें students, आखरी arc आपके सामने में ये लगाई हुई थी, तो ये इसको आगे बढ़ा रहा है, अब यहाँ आप सोच चिरोंगे, शायद ये आदी arc थी इसलिए, नहीं, अब देखें, ये भी तो आपके पास 45 क angle पे थी, ये आपके पास for fit की length लेकर आ रही थी, लेकिन continue से कोई active करेगा, जो इसके end में होगी, तो students, ये था हमारा arc के बारे में lesson, ये फाइल आपकी practice के लिए, बिलकल वीडियो के नीचे download की option पे आप click करें, तो आप इस अपने computer में पाएंगे इस फाइल को, नजीत मा xpacademy.com, यहाँ पर एक जुरूरी अलान में करता चलू, जिन लोगों ने अपना course complete कर लिया है, वो प्लीज अपने safety case के लिए apply कर सकते हैं, थैंक यू, खुदा हाफिस.